जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस बार अहोई अष्टमी पर बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बनने जा रहा है। रवि पुष्य योग है। इस योग का सबसे अधिक महत्व माना जाता है क्योंकि इस योग में अगर कोई भी उपाय किया जाए, कोई भी शुभ कार्य किया जाए तो बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलता है। अहोई अष्टमी संतान को देने वाली है। संतान की दीर्घ आयु के लिए यह व्रत किया जाता है और अहोई माता माँ पार्वती का ही स्वरूप माना जाता है, उनका उनका ही पूजन किया जाता है। तो इस दिन बहुत ही अद्भुत योग बना हुआ है, जिसके कारण नौ भाग्यशाली राशियों को बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलने के योग बन रहे हैं, संतान सुख के योग बन रहे हैं। अगर आप एक अचूक उपाय करें तो यकीन मानिए आपको निश्चित ही मन वांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने B.S sharma family channel को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, अहोई अष्टमी का व्रत सबसे ही श्रेष्ठ व्रत माना जाता है क्योंकि ये संतान की लंबी आयु के लिए रखा जाता है और साथ ही जिन भी बहनों को देखे बार बार गर्भपात होता है, यानी संतान की प्राप्ति में किसी प्रकार की रुकावट आ रही है या उनको गर्भधारण होता है और बार बार मिसकैरेज की प्रॉब्लम होती है, तो उन्हें यह व्रत अवश्य रखना चाहिए। यह व्रत रखने से देखने अहोई माता प्रसन्न होती है और संतान प्राप्ति का आशीर्वाद देती हैं। अहोई अष्टमी का व्रत देखिए निर्जला व्रत रखा जाता है और रात में तारों को देखकर ही, तारों को अर्घ देकर ही व्रत खोला जाता है। जिन भी बहनों को देखिए संतान की इच्छा है या पुत्र की कामना है, उन्हें यह व्रत अवश्य रखना चाहिए। इसमें निर्जला व्रत रखा जाता है और साथ ही इसमें देखिए माता पार्वती की अहोई के रूप में पूजा की जाती है। अहोई का कैलेंडर भी आता है तो उसको लाकर आप पूजन अवश्य करें। इस दिन पीले वस्त्र अवश्य धारण करने चाहिए। साथ ही इसमें देखिए चावल का, हलवे का, दूध का भोग लगाया जाता है और साथ ही भोग लगाकर आप बच्चों में प्रसाद अवश्य वितरित करें और तारों को अर्घ देने के बाद ही व्रत खोलें। अहोई अष्टमी का व्रत बहुत ही श्रेष्ठ व्रत माना जाता है। संतान प्राप्ति के लिए यह व्रत आयु कारक और सौभाग्य कारक होता है, इसीलिए इस व्रत को स्त्री को अवश्य रखना चाहिए।
जिन भी दंपतियों को देखे संतान सुख नहीं मिल पा रहा कई वर्षों से, या आपको पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो इस दिन अगर आप अहोई अष्टमी के दिन राधा कुंड में रात के 12 बजे स्नान करते हैं दंपति, तो निश्चित ही उनको मन वांछित संतान की प्राप्ति होती है, क्योंकि भगवान कृष्ण का वरदान है। इस जल में जो भी अहोई अष्टमी के दिन स्नान करता है उसकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होती है। तो दोस्तों, इस दिन अगर आप संतान सुख की इच्छा रखते हैं तो राधा कुंड में अवश्य स्नान करें। साथ ही दोस्तों, इस दिन भगवान शंकर और माता पार्वती का पूरे विधि विधान से पूजन अवश्य करें, तो निश्चित ही आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति होगी।
साथ ही दोस्तों, इस दिन बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है। नौ भाग्यशाली राशियों को बहुत ही श्रेष्ठ संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं, जिनमें से भाग्यशाली जो राशि है मेष, वृष, मिथुन, कर्क, कन्या, तुला, धनु, कुंभ और मीन। ये नौ भाग्यशाली राशियों पर अहोई अष्टमी जो सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है, बहुत ही श्रेष्ठ संतान और पुत्र प्राप्ति के योग बन रहे हैं। भगवान शंकर और माता पार्वती का पूरे विधि विधान से पूजन अवश्य करें। पंचामृत से या शुद्ध जल से ओम नमः शिवाय कहते हुए जल अवश्य अर्पित करें। माता पार्वती को रोली अवश्य लगाए, भगवान शंकर को चंदन, अक्षत जो भी आप सामग्री ले जा सके वो अवश्य ले जाएं। और साथ ही जिस दिन जो आपको उपाय करना है, आपको इस दिन अगर मिल जाता है तो आंकड़े का फूल यानी जिसे मदार कहा जाता है, चाहे नीले फूल वाला हो चाहे सफ़ेद वाला हो, आपको कोई सा भी मिल जाए अवश्य ही भगवान शंकर को अर्पित करें अपनी मनोकामना बोलकर, क्योंकि जो मदार है वो भगवान शंकर को अति प्रिय माना जाता है। मदार गणेश जी का स्वरूप माना जाता है और गणेश जी माता पार्वती के और भगवान शंकर के प्रिय पुत्र कहलाते हैं। तो इस दिन आप मदार का फूल अवश्य ही अर्पित करें या मदार के जो पत्ते होते हैं उसकी माला शिवलिंग पर अवश्य चढ़ाएं। देखना आपकी जो मनोकामना है अति शीघ्र पूरी होगी। साथ ही दोस्तों, इस दिन भगवान शंकर का और माता पार्वती का कलावे से गठबंधन अवश्य करें और उनसे प्रार्थना करें कि हे प्रभु, जिस प्रकार गणेश जी आपके प्रिय पुत्र हैं, इसी प्रकार हमें संतान सुख दे, हमें भी एक पुत्र की प्राप्ति हो। दोस्तों, इस दिन बहुत ही अद्भुत योग है। देखिए, अहोई अष्टमी का व्रत जिन भी दंपतियों को संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है या जिनकी संतान है उनकी दीर्घायु के लिए, उनकी तरक्की के लिए यह व्रत किया जाता है। तो आप इस दिन व्रत अवश्य करें और ये छोटा सा उपाय अवश्य करें। देखना भगवान शंकर और माता पार्वती की कृपा से आपकी झोली अवश्य ही भरेगी और आपको मनवांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, इस दिन ये उपाय करें, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। आप सभी को।